हेलो इन्वेस्टर्स, आज की वीडियो में हम एक बार फिर से बात करने जा रहे हैं salasar techno engineering limited के बारे में और साथ ही कवर करेंगे इसके रिगार्डिंग कुछ लेटेस्ट अपडेट्स और साथ ही वीडियो में आगे हम डिस्कस करेंगे आने वाले समय में salasar techno के शॉर्ट टर्म टारगेट्स और लॉन्ग टर्म में इसके क्या टारगेट्स होने वाले। तो स्टॉक की करंट मार्केट प्राइस की बात करें तो फिलहाल ये स्टॉक हमें 18 रुपीज़ के अराउंड ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है और आज स्टॉक में अराउंड हमें एक 2% का डाउनफॉल होते हुए नजर आ रहा है। जब कल की बात करें तो कल स्टॉक में हमें एक काफ़ी अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली थी, जिसके चलते पिछले 5 दिनों की बात करें तो पिछले 5 दिनों में salasar techno ने अराउंड 4% के पॉजिटिव रिटर्न्स दिए और फिलहाल आज स्टॉक में जो एक डाउनफॉल हमें नजर आ रहा है उसके पीछे जो मेन रीज़न है वो है मार्केट करेक्शन। जहाँ स्टॉक मार्केट में हमें एक काफ़ी बड़ा करेक्शन देखने को मिल रहा है, जिसके चलते अराउंड 75% स्टॉक्स हमें रेड में ओपन होते हुए नजर आ रहे हैं और फिलहाल ये एक मेन रीज़न है जिसके चलते आज salasar techno में हमें एक 3% का डाउनफॉल नजर आ रहा है। तो अब बात करते हैं salasar techno के पिछले 6 महीने के जो नंबर्स है उसके ऊपर हम इजीली प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि ये स्टॉक आपको लॉन्ग टर्म के लिए कितना शानदार रिटर्न्स देते हुए नजर आ सकता है। तो पिछले 6 महीने को आप कंपेयर करोगे तो कंपनी जो टोटल रेवेन्यू जो कि अराउंड हमें 575 करोड़ के आसपास का देखने को मिलता है और वही पिछले 6 महीने का कंपनी का जो टोटल इनकम या कंपनी की जो टोटल नेट इनकम है वो भी अराउंड हमें 21 करोड़ के नियर बाय देखने को मिलती हुई नजर आ रही, जो कि किसी भी पेनी स्टॉक के लिए एक काफ़ी बड़ा नंबर यहाँ पे नजर आ रहा है। लेकिन जो सबसे बड़ी पॉजिटिव पॉइंट की बात ये यहाँ पे ये कि कंपनी को कंटिन्यूसली ऑल ओवर इंडिया से काफ़ी बड़े बड़े ऑर्डर्स मिलते हुए नजर आ रहे, जिसके चलते इसकी जो ऑर्डर बुक है वो डे बाय डे काफ़ी स्ट्रांग होते हुए नजर आ रही है। और ये एक फिलहाल एक ऐसा पॉजिटिव पॉइंट है जिसके चलते जो मार्केट एक्सपर्ट्स है वो भी फिलहाल इस स्टॉक के ऊपर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव नजर आ रहे हैं और कंटिन्यूसली एक बाइंग रेटिंग भी यहाँ पे सजेस्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। जहाँ हाल ही की कुछ बड़े प्रोजेक्ट्स की बात करें तो कंपनी ने रिसेंटली 1033 करोड़ का एक काफ़ी बड़ा कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था, आप देख ही सकते हो टेंगिड़ा को यहाँ पे जो नाम है। और साथ ही कंपनी ने 173 करोड़ का एक और काफ़ी बड़ा गवर्नमेंट कंपनी के साथ जो एक टाई अप किया था, जहाँ पे उनका एक काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट रेल विकास निगम लिमिटेड के साथ भी यहाँ पे देखने को मिलते हुए नजर आ रहा है, जो कि एक तरह से देखा जाए तो स्टॉक के लिए सबसे बड़ी अचीवमेंट यहाँ पे ये नजर आ रही है। और ऐसे कई दूसरे और भी बड़े प्रोजेक्ट्स है जो कि salasar techno all over India में कंटिन्यूसली करते हुए नजर आ रहा है। लेकिन जो रेल विकास निगम के साथ इसकी जो एक बड़ी पार्टनरशिप के साथ जो एक बड़ा यहाँ पे प्रोजेक्ट देखने को मिलता है, जहां से हम इजीली प्रिडिक्ट कर सकते हैं आने वाले समय में रेल विकास निगम के और भी बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स इसको मिलते हुए नजर आ रहे हैं। क्योंकि फिलहाल एक तरह से देखा जाए तो ऑल ओवर इंडिया में जो इंफ्रास्ट्रक्चर के जो स्टॉक्स है उन सभी में हमें एक अच्छी खासी तेजी देखने को मिलती हुई नजर आ रही है। और अभी भी देखा जाए तो salasar techno engineering का एक ऐसा पेनी स्टॉक है जो अभी भी हमें काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यू और अभी भी हमें काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंटेड प्राइस पे मिलते हुए नजर आ रहा है।
और वही स्टॉक के कुछ टेक्निकल पॉइंट्स को एनालाइज किया जाए तो स्टॉक ऑलरेडी अपने 52 वीक हाई से अराउंड 45% यहाँ पे डाउन होते हुए नजर आ रहा है। और जिन्होंने भी ऊपर की लेवल से इस स्टॉक में अपनी होल्डिंग बनाई होगी फिलहाल तो उन्हें यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लॉस का भी सामना करना पड़ता होगा। और जो भी फिलहाल इसमें फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं वो डेफिनेटली Salasar Techno में 18 रुपीज़ के अराउंड अपनी फ्रेश एंट्री कर सकते हैं, क्योंकि इससे नीचे ये स्टॉक अब आपको जाते हुए नजर नहीं आएगा, बल्कि आने वाले समय में आपको काफ़ी ऊपर के टारगेट्स इसमें 100% देखने को मिलते हुए नजर आएंगे। और वही बात करें सितंबर क्वार्टर की, तो सितंबर क्वार्टर में Salasar Techno में हमें काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव देखने को मिले। जब सितंबर क्वार्टर की शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर आप नज़र डालोगे तो सितंबर क्वार्टर में जो प्रमोटर होल्डिंग है उन्होंने यहाँ पे अपनी जो होल्डिंग है उसे यहाँ पे थोड़ी डिक्रीज की है, जो कि एक तरह से देखा जाए तो स्टॉक के लिए एक काफ़ी बड़ा नेगेटिव पॉइंट यहाँ पे नजर आ रहा है। जब सितंबर क्वार्टर में प्रमोटर्स की जो होल्डिंग थी जो कि अराउंड हमें 57.04% की देखने को मिलती हुई नजर आ रही थी, जो कि अब डिक्रीज होकर अराउंड 54.95% की देखने को मिलती हुई नजर आ रही। तो मोटा मोटी अराउंड प्रमोटर्स ने अराउंड 2% की जो होल्डिंग है यहाँ पे ओपन मार्केट में सेल की है। और साथ ही सितंबर क्वार्टर में प्रमोटर्स ने अराउंड जो अपनी होल्डिंग है अराउंड 4.22% की जो होल्डिंग है उसे यहाँ पे प्लेज यानी गिरवी रख दिया है। तो ये कुछ ऐसे नेगेटिव पॉइंट्स है जो कि स्टॉक के लिए फिलहाल तो एक नेगेटिव पॉइंट यहाँ पे नजर आ रहा है, लेकिन साथ ही स्टॉक में कुछ ऐसे पॉजिटिव पॉइंट्स भी है जो कि आने वाले समय में आपको काफ़ी बड़े टारगेट्स दिखाते हुए नजर आ सकते हैं, जहाँ पे नंबर ऑफ FII और FPI ने अपनी जो होल्डिंग है वो यहाँ पे 24 से अराउंड 27% कर लिए सितंबर क्वार्टर में, जो कि एक तरह से देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव पॉइंट है। और साथ ही आप FPI और FPI पे और इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स पे आप नज़र डालोगे तो उन्होंने भी यहाँ पे अपनी होल्डिंग थोड़ी डिक्रीज की है, लेकिन आप नंबर्स पे नोटिस करोगे तो काफ़ी छोटी एकदम मामूली होल्डिंग उन्होंने यहाँ पे अपनी डिक्रीज की है। तो अभी भी देखा जाए तो फॉरेन इन्वेस्टर्स हो या इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हो, उन्होंने अभी भी कंपनी के ऊपर एक ट्रस्ट बना के रखा है और अभी भी एक अच्छी खासी होल्डिंग उनकी यहाँ पे पड़ी हुई है, जो कि काफ़ी बड़ा एक पॉजिटिव पॉइंट यहाँ पे नजर आ रहा है। और जैसे कि आपको मैंने रिसेंटली बोला कि रिसेंटली पिछले कुछ दिनों से बात करो तो स्टॉक में हमें एक अच्छा खासा वॉल्यूम भी यहाँ पे आते हुए नजर आ रहा है। साथ ही कंपनी ने रिसेंटली जो क्वार्टर्स यहाँ पे रिलीज किए उसमें भी कंपनी की जो नंबर्स है क्वार्टर बाय भी क्वार्टर आप कंपेयर करोगे तो कंपनी काफ़ी अच्छे खासे नंबर यहाँ पे बताते हुए नजर आ रही है। और आने वाले समय में इसी तरह कंपनी यहाँ पे अपने क्वार्टर्स पोस्ट करती है तो डेफिनेटली आने वाले समय में Salasar Techno आपको एक मल्टी बैग रिटर्न्स भी देते हुए नजर आ सकती है। तो आज के लिए बस इतना ही। Salasar Techno इंजीनियरिंग में जैसे ही कोई लेटेस्ट अपडेट या जैसे ही कोई लेटेस्ट न्यूज़ होगी तो आपको हमारे चैनल पे सबसे पहले वीडियो देखने को मिलेगी। तो वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करो। हम आपके लिए ऐसे स्टॉक मार्केट की वीडियोस लाते रहते और मेरे दिए गए वीडियो में अगर आपको कोई डाउट हो या आपको किसी और स्टॉक के बारे में जानना हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मैं डेफिनेटली उस स्टॉक के ऊपर आपके साथ एक वीडियो शेयर करूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते अगले वीडियो में। Thank you.